नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing और गईज आजकल मार्केट में कई सारे Smart Watches लाँच हो रहें जिसमें आपको Bluetooth कॉलिंग का फीचर देखने मिलता है और यहाँ पर हमने Almost सारे Smart Watches के Unboxing की है और बहुत सारे लोग मुझे More Life Sense Finder Smart Watch के Unboxing के लिए request कर रहे थे So finally यहाँ पर हमारे पास यह Smart Watch आ चुकी है जो है More Life की Sense Finder और इसके अंदर आपको Massive Display देखने मिलता है काफी कम Bezels के साथ प्लस यहाँ पर भी आपको Calling Feature उन्होंने प्रोवाइड किया है और धेर सारे और भी Features आपको इसमें देखने मिलते है प्लस यहाँ पर हमारे पास है Special Discount Coupon Code जिसकी हेल्प से आपको यह Smart Watch काफी Budget Pricing में अविलेबल मिल जाएगी जिसके डीटेल्स हम वीडियो में बताएंगे तो इस वीडियो को पूरी तरीके से देखिए अगर आपने आप मारे चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए यहाँ पर बॉक्स के आगे की तरफ आपको मुलाइफ सेंस 500 की बैजिंग देखने मिलते है वो वाच की एक्चुल इमेज यहाँ पर उन्होंने प्रोवाइड की है बॉक्स की साइड में यहाँ पर आपको देखने मिलते है उसके कई सारी फीचर्स और स्पेसिफिकेशन जिने हम वीडियो में देखेंगे और पीची की तरफ यहाँ पर उसका एप्लिकेशन का क्योर कोड और उसकी MRP मेंचेंड है तो जैसी हम इसे unbox करते हैं यहाँ पर सबसे पहले वो actual smart watch आपको देखने मिलते है and initial first impressions काफी premium build quality यहाँ पर आपको देखने मिलते है तो इसे फिलाल हम रखते है side में उसकी साथ नीचे की तरफ यहाँ पर उसकी magnetic charging cable आपको देखने मिलते है and finally यहाँ पर उन्होंने उसका user manual भी provide किया है तो सबसे पहले यहाँ पर जो smart watch के उपर का plastic wrap है उसे हम remove करते है और करते है इसे power on और आप देख सकते हूँ यहाँ पर moolife की branding आ चुकी है और उसकी बाद इसका जो application है da fit application उसके साथ आपको इसे pair करना है तो बस add device पर click करना है आप देख सकते हूँ यहाँ पर smart watch आ चुकी है और click करते है बस यहाँ पर pairing request accept करनी है और आप देख सकते हूँ यहाँ पर जो smart watch है वो pair हो चुकी है तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूँ इसके build quality की तो यहाँ पर आपको complete metal casing में यह smart watch देखने मिलते है और यहाँ पर पीछे की तरफ उन्होंने sensors और उसका charging point प्रोवाइड किया है यहाँ पर completely replaceable silicone straps आपको देखने मिलते है उसे के साथ right hand side पर यहाँ पर आपको power button और उसके नीचे mic उन्होंने प्रोवाइड किया है और left hand side पर यहाँ पर उसका speaker grill आपको देखने मिलते है तो guys overall काफी impressive build quality इस watch में आपको देखने मिलते है फिर हम बात करेंगे इसके display की तो यहाँ पर आपको काफी बड़ा सा 1.7 inch का display उन्होंने प्रोवाइड के है जिसके अगर मैं bezels की बात करूँ तो आप देख सकते हूँ काफी कम bezels आपको देखने मिलते है और practically indoor lighting conditions में और outdoor lighting conditions में बहुत ही बड़िया तरीके से इसका display आपको visible हो जाता है और येस ये एक Bluetooth calling smart watch है तो यहाँ पर सबसे पहले हम test करेंगे इसमे Bluetooth calling feature तो यहाँ पर बस आपको जाना है इसके calling section में और आप देख सकते हूँ यहाँ सही आप directly call place कर सकते हो कुछ इस तरीके से अलो बावबाई कैसे हो एकदम बढ़ी है सर आप कैसे हो एकदम बढ़ी है अच्छा मेरी आवाज कैसे आ रही है ठीक आ रहे है कोई disturbance आ रहा है कोई disturbance नहीं कोई disturbance नहीं कोई disturbance नहीं अच्छी आ रहे है ना वाज चलेगा ओके बावबावबाई थैंक यू so guys Bluetooth calling बहुत ही बढ़िया तरीके से इस particular smartwatch में work करती है and yes ये एक Bluetooth calling smartwatch है तो इस smartwatch को आप as a Bluetooth speaker में उसके लिए बस आपको जाना है music control section में और यहाँ पर जैसी आप play बटन पर click करते हूं यहाँ जो music वो play होना start हो जाता है और डिरेक्ली आपके smart watch पे आपको उसकी audio सुनाई देगी और फिर हम देखेंगे इस watch के UI को So guys, यहाँ पे watch पे सबसे पहले आपको home screen देखने मिलते हैं बस यहाँ पे आपको tap करके रखना है और यहाँ पे जो different watch faces है उन्हें directly आप यहाँ से ही change कर सकते हो उपर से नीचे जैसे आप swipe करते हो यहाँ पे आपको brightness adjustment का knob उन्होंने provide कि है similar आपको देखने मिलता है iPhone जैसे settings, weather, battery, कई सारी information यहाँ पे आपको देखने मिलती है right hand side पे यहाँ पे आपको sleep data भी visible हो जाता है उसका भी complete data आपको 7 days का यहाँ भी visible हो जाएगा फिर यहाँ पे आपको heart rate monitoring देखने मलता है और यह continuous heart rate monitoring है और आप देख सकते हो यहाँ पे continuously heart rate यहाँ पे यह track करता है उसके साथ next menu में यहाँ पे आपको calling का option देखने मलता है तो directly आप यहाँ से dial करके call place कर सकते हो प्लस यहाँ पे आप देख सकते हो contacts भी आपको आपके visible हो जाएंगे और यहाँ पे अगले menu में यहाँ पे blood pressure monitoring का option देखने मलता है और guys जैसी आप यहाँ पे right hand side में यहाँ पे swipe करते हो यहाँ पे आपको option देखने मलता है basically यह complete menu है जिसे आप यहाँ पे settings में जाके change भी कर सकते हो तो यहाँ पे हम करेंगे इसे menu style में honeycomb बाद में इसे देखेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको देखने मलता है अपने कितने steps लिए sleep, heart rate monitoring जैसे हम बाद में देखेंगे training में यहाँ पे आपको 8 sports modes देखने मलते है और इसमें आपको swimming का भी sports mode उन्होंने इसमें include किया है so यह जो watch है यह है IP68 water resistance so directly आप पानी में इससे समझ करके रख सकते हो फिर भी यहाँ पे आपको tension लेने की ज़रुवत नहीं है and yes उसी के साथ यहाँ पे आपको phone calling, blood pressure monitoring, SPO2, weather, messaging, shutter player का option देखने मलता है डिरेकली आप music को इसकी help से control कर सकते हो उसी के साथ stopwatch का option उन्होंने प्रोवाइड किया है फिर alarms का option देखने मलता है जिसकी help से आप alarm को turn on, turn off कर सकते हो फिर guys next menu में यहाँ पे आपको countdown, flashlight, others के option में यहाँ पे आपको brightness, phone, call reject, vibration, D&D, theater mode, reset, power off की और code about the device का option उन्होंने प्रोवाइड किया है और यह जो particular menu style है इसे अगर आपको honeycomb style में change करना है तो बस यहाँ पे honeycomb पे select करना है और आप देख सकते हो यहाँ पे complete iPhone जैसा ही UI आपको देखने मिलेगा और यह काफी smooth यहाँ पे feel हो रहा है and yes अगर मैं बात करूँ इसके health tracking की तो यहाँ पे आपको continuous heart rate monitoring का भी option उन्होंने इसमें provide किया है प्लस यहाँ पे आपको blood pressure monitoring का भी option देखने मिलता है उसे के साथ SPO2 monitoring भी उन्होंने इसमें provide किया है heart rate tracking यहाँ पे आपको काफी accurately देखने मिलता है so guys sports mode के मामले में जी हाँ outdoor walking में मुझे काफी बढ़िया accuracy इस particular smart watch में देखने मिली and उसी के साथ हम बढ़ते है इसके application के UI की तरफ जो है the fit application so guys यहाँ पे application में सबसे पहले आपको देखने मिलते हैं आपने कितने steps लिए फिर आपे आपको sleep data visible हो जाता है full day heart rate monitoring का भी data visible हो जाता है फिर यहाँ पे heart rate जो recent heart rate है वो visible हो जाता है blood pressure monitoring, blood oxygen level, outdoor running, walking so यहाँ पे हमने 35 minutes का outdoor walking किया था उसके सारी details यहाँ पे आपको visible हो जाते हैं आपकी pace, mileage, average, speed और फिर यहाँ पे जो आपके heart rate zone से वो भी आपको visible हो जाते है उसी के साथ यहाँ पे जो next menu है उसमें आप देख सकते हो जो watch है वो connected है उसकी battery life यहाँ पे आ चुकी है और सबसे पहले यहाँ पे आपको watch faces इसमें देखने मिलते हैं तो यहाँ पे उन्होंने more than 100 plus watch faces इसमें इंक्लूड किये यहाँ पे आपको application की help से set करना है और फिर यहाँ पे आपको shutter का option देखने मिलता है फेवरेट contacts का भी option उन्होंने प्रोवाइड किया है other settings में आप देख सकते हो find my device full day heart rate monitoring को यहाँ पे हमने enable किया है language का option यहाँ पे आपको देखने मिलता है unit format फिर बाद में quick view का option उन्होंने दिया है daily water drinking reminder भी आप इसकी help से set कर सकते हो weather को यहाँ पे हमने turn on रखा है female menstrual cycle का भी option इसमें उन्होंने provide किया है plus यहाँ पे आपको formware upgrade का भी option इसमें देखने मिलता है so guys कुछ इस तरीके का UI इस particular application में आपको देखने मिलता है smart watch पे यहाँ पे आपको notification आ जाता है plus जैसे मुझे यहाँ पे SMS भी receive हो रहा है immediately यहाँ पे smart watch पे आपको notification देखने मिलेगा so guys overall यहाँ पे आपको quick notifications इस watch में देखने मिलते है and yes उसी के साथ हम बात करेंगे इसके battery की तो यहाँ पे आपको 220 mh की battery इसके अंदर देखने मिलती है तो continuously अगर आप Bluetooth के साथ इसे connected रख रहे हो तो up to 3 days की battery life इसके अंदर आपको देखने मिलती है so guys यह जो particular smart watch है mo life का sense 500 इसमें आपको काफ़ी बड़ा सा display देखने मिलता है अगर मैं इसे compare करू Crossbeats के Ignite H2 के साथ तो भी आप देख सकते हो काफ़ी बड़ा display आपको देखने मिलता है और काफ़ी bright display आपको देखने मिलता है and yes अगर हम बात करेंगे इसकी pricing की तो यह आपको मिल जाता है 4599 रुपीज की price में जहाँ पे हमारे पास है एक special discount coupon code tech unboxing family के लिए जो यहाँ पे आपको screen के ऊपर visible हो जाएगा या फिर नीचे description box में आपको मिल जाएगा जिसकी help से आपको directly flat 600 रुपीज यहाँ पे off मिलने वाला है so इस particular smart watch को आप purchase कर सकते हो 3999 रुपीज की price में so guys यह काफ़ी impressive pricing है इस particular watch के लिए so जरूर जाके purchase के जिए इस watch को link मैंने नीचे description box में दे दिये and yes guys बस यही था आज के वीडियो I hope आपको आपको यह वीडियो पसंद आगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो please इस वीडियो को like कीजिए और ऐसे ही tech related unboxing के लिए subscribe कीजिए हमारे चैनल को और दोस्तो और एक important बात please मैरे facebook page और instagram page भी like कीजिए तो दोस्तो मिलते अगरे वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद